आज की इस नई qna video में हम riyaz aly की एक और नई qna video part 121 को देखने वाले हैं। अगर आप इसी तरह डेली riyaz aly की qna video को देखना चाहते हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल पर क्लिक कर देना, जिससे आप तक riyaz aly के आने वाले new latest qna video part 122 की नोटिफिकेशन पहुंच जाए और आप riyaz aly के आने वाले new qna video part 122 को मिस ना कर पाए। तो चलिए riyaz aly की आज की नई qna video part 121 को शुरू करते हैं। सवाल नंबर एक, आप बहुत क्यूट हो riyaz सर। जवाब, thank you so much. सवाल नंबर दो, riyaz अगर आपकी वाइफ इमरान भाई को अपना भाई माने तो आप क्या कहोगे? जवाब, कुछ नहीं। सवाल नंबर तीन, riyaz आपकी जीएफ कौन है? जवाब, कोई नहीं। सवाल नंबर चार, riyaz आप अपनी वाइफ से कितना प्यार करोगे और अगर आपकी वाइफ आपसे गुस्सा हो जाए तो आप उसे किस तरह मनाओगे? जवाब, वाइफ को बहुत प्यार करूंगा और वाइफ अगर गुस्सा हो जाए तो प्यार की झप्पी देकर मना लूंगा। सवाल नंबर पाँच, riyaz आप एमडी इनायत को जानते हो? जवाब, नहीं। सवाल नंबर छः, नाइस riyaz, नाइस इन्फॉर्मेशन। जवाब, thank you. सवाल नंबर सात, your favourite Bollywood actress riyaz? जवाब, आलिया भट्ट। सवाल नंबर आठ, Riyaz what is your favourite language? जवाब, हिंदी एंड इंग्लिश। सवाल नंबर नौ, riyaz जी आप ना बहुत क्यूट हो, आपको पता है मैं आपको देखती हूँ तो फिदा हो जाती हूँ। जवाब, thank you so much. सवाल नंबर दस, riyaz आपके कज़न भूटान में रहते हैं? जवाब, यस बट दूसरी जगह। सवाल नंबर ग्यारह, riyaz इमरान भाई भूटान अपनी फैमिली के साथ क्यों नहीं जाते हैं, कोई रीज़न है क्या? जवाब, नहीं, कोई रीज़न नहीं है। सवाल नंबर बारह, riyaz आपकी शादी एक या दो ईयर में हो गई तो आपको अच्छा लगेगा, सच बताना riyaz. जवाब, नहीं। सवाल नंबर तेरह, riyaz आप लोग भूटान में चूल्हा यूज़ करते हो या नहीं, क्योंकि आपने एक पिक पोस्ट की थी जिसमें आपने अपने हाथों में लकड़ियां ले रखी थी। जवाब, नहीं, यूज़ नहीं करते और लकड़ियां वो औरतों की थी जिन्हें मैंने पकड़कर पिक क्लिक करवाया था। सवाल नंबर चौदह, riyaz आपके मम्मी पापा का बेडरूम अलग-अलग है या एक है और आप और रिजा दी अलग रूम में सोते हो क्या? जवाब, मॉम एंड डैड का एक ही बेडरूम है और मैं और रिजा अपने अपने रूम में सोते हैं। सवाल नंबर पंद्रह, riyaz आप निकाह हॉल में करोगे या घर पर, सच बताना। जवाब, सच बताओ तो मुझे इस बारे में अभी खुद नहीं पता। सवाल नंबर सोलह, riyaz आप बहुत ही ज़्यादा क्यूट हो, I am your biggest fan of you.
जवाब, thank you so much. सवाल नंबर सत्रह, अस्सलाम वालेकुम riyaz, आप मुंबई में कहाँ रहते हो प्लीज़ बताओ। आय शानिया जहाँ। जवाब, नियर बाय लोखंडवाला। सवाल नंबर अट्ठारह, riyaz क्या आप अपनी वाइफ को ज़्यादा गाइड में रखोगे या फ्रीडम दोगे? जवाब, फ्रीडम। सवाल नंबर उन्नीस, riyaz अगर आपकी होने वाली वाइफ का ख्वाब सिर्फ एक ही था, ये बताए कि आपसे बहुत मोहब्बत करती थी और आपसे निकाह भी करना चाहती थी, तो आप उस टाइम वाइफ से क्या कहोगे? जवाब, यही कि खुदा ने दुआ कबूल कर ली तुम्हारी। सवाल नंबर बीस, riyaz आपकी होने वाली वाइफ बारह क्लास पढ़ी हो या ग्रेजुएट कंप्लीट हो, बट फिर भी उन्हें ज़्यादा किसी चीज़ के बारे में नॉलेज ना हो, तो आप उन्हें पसंद करोगे एंड उन्हें और पढ़ना सिखाओगे? जवाब, यस सिखाऊंगा और पढ़ना। सवाल नंबर इक्कीस, so lovely you Riyaz Aly ji. जवाब, thank you so much. सवाल नंबर बाईस, I love you sir और आपकी फैमिली लव you to. जवाब, thank you so much and love you to all. सवाल नंबर तेईस, riyaz तुम भूटान में क्यों गए हो, कोई काम है या ऐसे ही घूमने गए हो? जवाब, ऐसे ही घूमने। सवाल नंबर चौबीस, riyaz भैया आपसे एक क्वेश्चन है कि आपकी वाइफ अगर आपकी मॉम से पहले उठे तो अच्छा होगा, आपने ऐसा क्यों कहा? आपकी वाइफ की भी तो कोई हैबिट हो सकती है, तो क्या उन्हें शादी के बाद सब कुछ बदलना पड़ेगा, बताओ भाई। जवाब, सब कुछ नहीं, जो ज़रूरी होगा वही। वाइफ अगर मॉम से जल्दी उठेगी, सबका ख्याल रखेगी तो सब हैप्पी होंगे, तो सारी फैमिली मिलकर वाइफ की रिस्पेक्ट करेगी, वाइफ का ख्याल रखेगी। सवाल नंबर पच्चीस, riyaz aly क्या आप आलिया भट्ट से मिलने गए हो और अगर मिलने गए हो तो कहाँ पर? जवाब, नहीं मिलने गया, बट एक बार ज़रूर जाऊंगा और कहाँ जाऊंगा आप लोगों को बता दूंगा। सवाल नंबर छब्बीस, riyaz आपके इंस्टाग्राम की वीडियो बहुत अच्छी है, my name is Renu. जवाब, thank you so much Renu. सवाल नंबर सत्ताईस, riyaz भैया संडे को मेरा पैर जल गया एंड रिजा दी की बर्थडे डेट क्या है? जवाब, सो सैड, I hope आप जल्दी ठीक हो जाओ एंड रिजा दी की बर्थडे डेट है सत्रह अक्टूबर। सवाल नंबर अट्ठाईस, riyaz मैं आपकी बहुत बड़ी फ़ैन हूँ, प्लीज़ एक बार रिप्लाई कर दो। जवाब, thank you so much and सबके क्वेश्चन का रिप्लाई करता हूँ, कभी-कभी किसी के क्वेश्चन मिस हो जाते हैं। सवाल नंबर उनतीस, riyaz आपकी गर्लफ्रेंड कौन है, अवनीत या अनुष्का? जवाब, दोनों में से कोई नहीं। सवाल नंबर तीस, riyaz आप बहुत क्यूट और हैंडसम हो, I am your biggest fan, I Riya. जवाब, thank you रिया। तो आज की इस नई क्यू एन ए वीडियो में हमने riyaz aly की एक और नई Q N A video part 121 को देखा। अगर आप इसी तरह डेली riyaz aly की क्यू एन ए वीडियो को देखना चाहते हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल पर क्लिक कर देना, जिससे आप तक riyaz aly के आने वाले new Q N A video की नोटिफिकेशन पहुंच जाए और आप riyaz aly के आने वाले new Q N A video part 122 को मिस ना कर पाए। अगर किसी का क्वेश्चन इस वीडियो में नहीं था तो नेक्स्ट qna video में आपको आपके क्वेश्चन के आंसर मिल जाएंगे। और अगर आपका riyaz aly से कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना। तो हम फिर मिलेंगे riyaz aly के एक और नए qna video part 122 के साथ। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर करना।